Hello friends, our today's topic is two wattmeter method. सबसे पहले हम जानेंगे कि ये होता क्या है और इसके कनेक्शंस कैसे होते हैं। तो इसमें क्या रहता है कि हम दो वाट मीटर यूज़ करते हैं 3 phase की मेजरमेंट के लिए। तो जो दोनों वाट मीटर का रीडिंग जो आएगा उसको अगर हम समेशन करते हैं, उसको एडिशन करते हैं, तो वो तीनों फेजेस का टोटल पावर दिखा देगा। मान लो तीनों फेजेस का पावर कंजप्शन जो है वो P1, P2 और P3 है। तो वाट मीटर 1 और वाट मीटर 2 का जो रीडिंग है उसका addition W1 plus W2 will be equal to P1 plus P2 plus P3। अब कनेक्शंस की बात करें तो इसमें कनेक्शंस कैसे रहते हैं। जैसे यूजुअली हम कनेक्ट करते हैं वाट मीटर का जो करंट कॉइल रहता है उसको हम फेस के साथ सीरीज में लगाते हैं और जो उसका पोटेंशियल कॉइल होता है उसको हम पैरेलल में लगाते हैं। तो यहाँ क्या रहेगा कि जो वाट मीटर 1 रहेगा उसको हम करंट कॉइल को लाइन 1 को हमने कनेक्ट कर दिया फेज करंट कॉइल के साथ, और पोटेंशियल कॉइल जो है वो लाइन 1 और कॉमन फेज, यहाँ पे हमने लाइन 3 को कॉमन फेज लिया हुआ है उसमें कनेक्ट कर देंगे, उसके अक्रॉस पैरेलल में कनेक्ट कर देंगे। ऐसे ही जो वाट मीटर 2 रहेगा उसका भी करंट कॉइल जो है वो उसके लाइन के साथ सीरीज में आ जाएगा लाइन 2 के साथ, और उसका पोटेंशियल कॉइल लाइन 2 और कॉमन फेज जो कि थर्ड फेज है उसके साथ सीरीज में आ जाएगा इस तरह से। सो, अब हम देखते हैं कि उनके कनेक्शंस कैसे करने हैं हमें। तो Star के केस में इसका कनेक्शन कुछ इस तरह से रहेगा। इसमें हमने L3 जो है उसको कॉमन फेज ले लिया और L1 और L2 जो है हमारे ये इनके अक्रॉस हमने वाट मीटर को कनेक्ट कर दिया है और L3 को कॉमन लिया हुआ है हमने। अब हम देख सकते हैं कि जो हमारा वाट मीटर 1 है उसकी जो करंट कॉइल के अक्रॉस करंट है that will be equal to I R, ये वाला करंट। और ऐसे ही जो वाट मीटर 2 है उसकी जो करंट कॉइल है उसके अक्रॉस जो करंट है उसके थ्रू जो करंट है correction that will be equal to I Y. अब बात करते हैं हम वोल्टेज की। वाट मीटर 1 जो है वो कनेक्ट है आर और बी फेज के बीच में, बी कॉमन फेज है हमारा। तो जो पोटेंशियल कॉइल है उसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगी that will be equal to E R B, that will be equal to E R minus E B. अगर आप वेक्टर डायग्राम देखेंगे, फेजर डायग्राम देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। ऐसे ही जो वाट मीटर 2 है उसकी जो वोल्टेज कॉइल है वो लगी है वाई और बी के बीच में, तो उसकी जो वोल्टेज होगी that will be equal to E Y B, E Y B and that will be equal to E Y minus E B. तो हमें पता है कि हमारा जो वाट मीटर रीडिंग देगा वो देगा product of current and voltage. So watt meter 1 जो रीडिंग देगा that will be I R into E R B, और वाट मीटर 2 जो रीडिंग देगा that will be I Y into E Y B. तो ये जो इक्वेशन है that is equal to I R into E R minus E B, और ये वाली इक्वेशन जो बनेगी हमारी वाट मीटर 2 की that will be I Y into E Y minus E B.
क्योंकि ये हमारे बैलेंस लोड नहीं है तो हम यहाँ पे इंस्टेंटेनियस वोल्टेज लेते हैं, इसलिए हम यहाँ पे कॉस फाई नहीं लगाते हैं। अगर ये हमारे बैलेंस लोड होते तो हम यहाँ पे जो वैल्यू लेते वो होनी थी हमारी आरएमएस वैल्यू, और उस केस में यहाँ पे कॉस फाई भी आ जाएगा। जब आप two watt meter method for balance load देखेंगे तब आपको ये समझ में आएगा। ये जो मेथड है ये फॉर UnbalancedLoad है। अब हम इन दोनों रीडिंग्स को ऐड कर देंगे, इक्वेशन को ऐड कर देंगे, तो हमारा जो वैल्यू आएगा that will be this equation. अब इस इक्वेशन को हम आगे सॉल्व करते हैं। So watt meter 1 plus watt meter 2 जो है that will be equal to I R into E R minus E B plus I Y into E Y minus E B. तो इसको अगर हम ओपन अप करेंगे तो ये हो जाएगा I R E R minus I R E B plus I Y E Y minus I Y E B. ये आई आर ई आर और आई वाई ई वाई इस तरफ आ गए, यहाँ पे माइनस ई बी को हमने कॉमन ले लिया तो अंदर रह गया I Y plus I R plus I Y, I R यहाँ से और आई वाई यहाँ से। अब हमें पता है कि I R plus I Y plus I B is equal to zero होता है, क्योंकि ये के सी एल को फॉलो करना चाहिए एक जंक्शन के ऊपर। सो, इससे हमें पता चलता है कि आई आर और आई वाई जो है वो माइनस आई बी के इक्विवेलेंट है, तो यहाँ पे हमने माइनस आई बी सब्सटीट्यूट कर दिया। अब आगे देखते हैं, this will be equal to your I R E R plus I Y E Y plus I B E B. So watt meter 1 plus watt meter 2 जो हमें दे रहा है ये है हमारा पावर ऑफ फर्स्ट फेज, ये पावर ऑफ सेकंड फेज, ये सेकंड लोड बोल दीजिए आप, और ये पावर ऑफ थर्ड। सो आप ये देख रहे हैं कि दो वाट मीटर लगा के भी आपका टोटल जो समेशन आया है ये टोटल पावर मिल रहा है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करते हैं कि क्या कंडीशंस रहेंगी जब ये हमारा प्रूफ जो है ये वैलिड रहेगा या ये जो मेथड है ये हमारा वैलिड रहेगा। सो, अगर हमारा Delta और Star लोड है, चाहे वो Balanced है या Unbalanced है, लेकिन वो 3 phase 3 wire system है, तो ये जो प्रूफ हमने अभी पढ़ा ये वैलिड रहेगा, क्योंकि उस केस में जो इक्वेशन रहेगी वो I R plus I Y plus I B equal to zero रहेगी, चाहे लोड Balanced है चाहे लोड Unbalanced है, चाहे Delta कनेक्टेड है चाहे वो Star कनेक्टेड है, ये कंडीशन रहेगी। और हमारा जो मैथमेटिकल प्रूफ भी हमने देखा है वो भी वैलिड रहेगा और हमारा ये जो मेथड है मेजरमेंट का ये वैलिड रहेगा। प्रॉब्लम कब आती है, जब हमारा Star कनेक्टेड है लोड और न्यूट्रल भी है, यानी कि हमारा 4 wire system है, 3 phase की वायर है और एक न्यूट्रल की वायर भी आ जाती है। ऐसे में ये लोड जो प्रूफ है हमारा ये तभी वैलिड रहेगा जब हमारा लोड जो है वो परफेक्टली Balanced है।
क्योंकि Unbalanced के केस में क्या होगा, हमारा न्यूट्रल से कुछ ना कुछ करंट फ्लो करेगा, और अगर हमारा न्यूट्रल से करंट फ्लो करेगा तो हमारी जो केसीएल होगा जंक्शन पे वो ये बनेगा I R plus I B plus I Y plus I N is equal to zero, क्योंकि यहाँ पे आई एन कुछ ना कुछ वैल्यू रहेगा। सो ये इक्वेशन जो है ये हमारी I R plus I Y plus I B will not be equal to zero, it will be equal to this equation. अगर हम बात करें तो हमें मिलेगा क्या, what we will get is I B plus I R plus I Y is equal to minus I N, that will be equal to minus I N. और इससे हमारा जो सारा का सारा प्रूफ है ये अनवैलिड हो जाता है, इनवैलिड हो जाता है। तो ये आपने ध्यान देना है कि क्वेश्चन अगर एग्जाम में आएगा तो क्या-क्या कंडीशंस रहेंगी जब हमारा two wattmeter method valid रहता है और अनवैलिड रहता है। Thank you, thanks for watching, keep learning, keep growing.